गौनाहा नाली का गंदा पानी घर में घुसने से लोगों की बड़ी परेशानी ग्रामीनों ने अक्रोश ब्यक्त करते हुए बताया कि घरों में गंदा पानी घुसने से हो सकती है महामारी ग्रामीनों ने बताया कि घर में बना कर रखे गए भुजन में भी घुस जाते हैं इस गंदी नाली के कीवे न्यूज नाइन टाइम्स पश्चिम चंपारंग गौनाहा से आशिक हुसेन की रिपोर्ट गौनाहा प्रखंड अंतरगत बेलसंडी पंचायत अंतरगत वार्ग नंबर तीन में प्रमोद राम के घर से महेश राम के घर तक बने नाली में मित्ती कचरा आदी भर जाने से नाली पूरी तरह से जाम हो गया है नाली जाम हो जाने से गंदगी आदी भर गया है जिससे नाली में बदबू आते रहती है जो मच्छरों का देरा बन गया है गंदी नाली से अनेकों भयन कर बीमारी होने की संभावना बनी रहती है बरसाथ के दिनों में पानी निकासी नहीं होने से गांग के सहाबुल मिया, अर्विन साई, राधिका देवी, विनोध राम आदी के घरों में पानी घुस जाती है जिससे लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है पानी का समुच्छित निकास नहीं होने से रास्ते में भी पानी भर जाता है और पूरा रास्ता की चर्युक्त हो जाता है जिससे रराहगीरों को भी परेशानी होती है नाली की सफाई कराने को लेकर ग्रामीन प्रमोद कुमार, अर्विन साई, सहाबुल मिया, अब्दुल करीन, धेला देवी, सफीना खातून, तबसुम खातून, एतुला खातून, विनोद राम, राधिका देवी आदी लोगों का कहना है कि कोई बार नाली सफाई व मरमती क लेकर स्थानिय मुखिया शंभू राउत से कई बार गुहार लगा चुके हैं लेकिन अभी तक कोई पहल नहीं की गई है। लेकिन इस समस्या को कोई भी नहीं सुनता और समझता है, हम लोग जाएं तो जाएं कहा जाएं। News 9 टाइम्स अभी एक महिना दू महिना होता रहता है। पानी के समस्या हमने लगाता रहे। निकास के इसका कहीं बहुत था नहीं है। आपका नाम? प्रमातमार गोर नियात लेवल संडी पंचायत लेवल संडी